नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं पीएफ का पैसे आप कैसे विड्रॉल कर सकते हो। जैसे कि यहां पर एम्प्लॉय शेयर हो गया, एम्प्लॉयर शेयर हो गया और यहां पर आपके पेंशन का पैसे, सारे पैसे आप यहां पर कैसे विड्रॉल कर सकते हो। इस वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को डिटेल्स में बताने वाला हूं। वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी जाके आपको पता चलेगा। जैसे कि यहाँ पर आप साइड में देख सकते हो, यहाँ पर सेटल दिखाई दे रहा है। अगर आप इसी तरीके से क्लेम करते हो, यहाँ पर आपके पीएफ का पैसे विड्रॉल हो जाएगा। मैंने यहाँ पर अकाउंट ओपन करके आप लोगों को डिटेल्स में बता देता हूँ। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
पहले हमें क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। मोबाइल से भी कर सकते हो, लैपटॉप कंप्यूटर आपके पास जो भी है। आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है ई पी एफ ओ, यही आपको टाइप करना है। उसके बाद आपको सर्च बार में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है एम्प्लॉयज, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है online claim member account transfer, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप मोबाइल में ओपन करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, थ्री डॉट में क्लिक करना है। नीचे आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइड दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लैपटॉप कंप्यूटर में जैसे ओपन होगा आपके मोबाइल पर भी सेम चीजें ओपन हो जाएगा। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप इस पेज पर आ सकते हो। उसके बाद क्या करना है, अपने यू एन नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है पासवर्ड, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने यूएन के पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद ये जो कैप्चर दिखाई दे रहा है, ये वाले कैप्चर को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। अगर आपको कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे कैप्चर यहाँ पर चेंज हो रहा है। सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पर साइन इन दिखाई दे रहा है, साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके जो अकाउंट है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर लेटर दिखाई दे रहा है, लेटर के ऊपर क्लिक करना है। क्लेम करने से पहले आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना है, आपके जो बैंक केवाईसी है वो आपको एक बार चेक कर लेना है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है मैनेज, मैनेज के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर केवाईसी दिखाई दे रहा है, केवाईसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर चेक कर लेना है आपके बैंक अकाउंट और कौन सा आईएफएससी कोड है वो आपको एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आपके बैंक डिटेल्स गलत होगा क्लेम सबमिट नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके जो बैंक डिटेल्स है, बैंक डिटेल्स ही आपको यहाँ पर फिल करना है। इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। आईएफएससी कोड अगर आपके गलत होगा पैसे आपके फंस जाएगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ पहले आपके बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड एक बार आपको चेक कर लेना है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर क्लेम करना है। क्लेम करने के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लेम फ्रॉम 31 19 10 C 10 D, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अभी जो मैंने बैंक अकाउंट डिटेल्स दिखाया था वही वाले बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई दिखाई दे रहा है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर यस दिखाई दे रहा है, यस में क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर ग्रीन टिक हो चुका है। अगर अपने बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर गलत फिल करते हो यहाँ पर सबमिट नहीं होगा, इस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है।
उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट हो चुका है। अगर आपने डेट ऑफ एग्जिट नहीं किया, यहाँ पर आप क्लेम नहीं कर सकते हो, इस चीज को भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो पहले आपको यहाँ पर डेट ऑफ एग्जिट करना है। अगर आपको डेट ऑफ एग्जिट करना नहीं आता, इस वाले वीडियो जैसे खत्म होगा आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वाले वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा डेट ऑफ एग्जिट कैसे क्या आता है। अब डेट ऑफ एग्जिट होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर डिटेल्स चेक करना चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, पहले यहाँ पर फ्रॉम 19 सिलेक्ट करना है। 19 क्यों सिलेक्ट करना है, आपके एम्प्लॉय पैसे प्लस एम्प्लॉयर के पैसे हमें यहाँ पर विड्रॉल होगा, इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। टेन सी वाले में कौन सा पैसे आता है, आपके पेंशन का पैसे, पेंशन का पैसे बाद में फिल करना है। पहले आपको क्या करना है, फ्रॉम 19 फिल करना है। और एक बार मैं बता देता हूँ, फ्रॉम 19 में एम्प्लॉय प्लस एम्प्लॉयर शेयर यहाँ पर विड्रॉल होता है, इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। पहले तो हमें क्या करना है, फ्रॉम 19 फिल करना है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पर गलत फॉर्म फिल नहीं करना है, पहले यहाँ पर फ्रॉम 19 के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है अपलोड फ्रॉम 15 जी। यहाँ पर मैंने एक चीज आपको बता देता हूँ, अगर आपके अमाउंट पचास हजार से ऊपर है और आपके सर्विस पांच साल से कम है तो आपको यहाँ पर 15 जी एच फॉर्म फिल करना है। अगर आपके सर्विस पाँच साल से ऊपर है और आपके अमाउंट भी पचास हजार से कम है तो यहाँ पर आपको 15 जी एच फॉर्म फिल नहीं करना है। और एक बार मैं बताता हूँ, अगर आपके सर्विस पाँच साल से ऊपर है 15 जी एच फॉर्म फिल करना कोई जरूरी नहीं है। अगर आपके अमाउंट पचास हजार से कम है तो भी आपको यहाँ पर 15 जी एच फॉर्म फिल करना कोई भी जरूरी नहीं है। इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगर आपके अमाउंट पचास हजार से ऊपर है और आपके सर्विस पांच साल से कम है तभी आपको यहाँ पर 15 जी एच फॉर्म फिल करना है, नहीं तो कोई जरूरी नहीं है। 15 जी एच फॉर्म कैसे फिल करना है, इस वाले वीडियो जैसे खत्म होगा आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वाले वीडियो को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। अगर आप सबमिट करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो पीडीएफ फाइल यहाँ पर आप सबमिट कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो वन एमबी से नीचे साइज होना चाहिए, इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। हमारे इस केस में फिफ्टीन जी एच फॉर्म फिल करना कोई जरूरी नहीं है क्योंकि यहाँ पर अमाउंट कम है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर अपने एड्रेस फिल करना है। अपने गांव के एड्रेस फिल कर सकते हो। अगर आप शहर में रहते हो अपने रूम नंबर, अपने बिल्डिंग नंबर वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अपने स्ट्रीट के नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट स्टेट, अपने स्टेट आपको यहाँ पर चूज करना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है अपने डिस्ट्रिक्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है। अपने डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिटी, अपने सिटी के नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अब यहाँ पर शॉर्ट नाम भी फिल कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर अपने एरिया के पिन कोड यहाँ पर फिल कर देना है। बहुत बार यहाँ पर कमेंट आता है कौन सा एड्रेस फिल करना है, मैंने यहाँ पर आपको बता देता हूँ कोई भी एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। यहाँ से यहाँ तक आप कोई भी एड्रेस फिल कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इस वजह से कोई भी रिजेक्शन नहीं आता है। आपके डाउट शायद यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। उसके बाद क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है upload scan copy of cheque या पासबुक, दोनों में आप यहाँ पर कुछ भी सबमिट कर सकते हो। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना है, अगर आप पासबुक सबमिट करने चाहते हो तो आपको ध्यान रखना है बैंक मैनेजर के साइन स्टैम्प होना बहुत जरूरी है। यहाँ पर और एक चीज मैं बता देता हूँ, अगर आपके यूएन अकाउंट में अपने पिताजी के नाम गलत है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर पासबुक सबमिट नहीं करना है। अगर आपके यूएन अकाउंट में पिताजी के नाम अलग है और आपके पासबुक पर प्रिंट है अगर, और वहां पर आपके पिताजी के नाम और कुछ है, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, पासबुक यहाँ पर सबमिट नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर चेक सबमिट करना है। यहाँ पर और एक चीज ध्यान रखना है, अगर आप यहाँ पर चेक सबमिट करने चाहते हो, चेक के ऊपर अपने नाम प्रिंटेड होना बहुत जरूरी है। उसके बाद क्या करना है, आप यहाँ पर देख सकते हो जेपीजी एंड जेपीईजी फाइल यहाँ पर आप सबमिट कर सकते हो। पीडीएफ या दूसरा फॉर्मेट यहाँ पर आप सबमिट नहीं कर सकते हो। उसका जो साइज होगा आप यहाँ पर देख सकते हो 100 केबी से 500 केबी के अंदर साइज होना चाहिए, नहीं तो यहाँ पर आप सबमिट नहीं कर सकते हो। तो हमें यहाँ पर चेक सबमिट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है चूज फाइल, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपने चेक के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ओपन दिखाई दे रहा है, ओपन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर सबमिट हो चुका है। अगर आप चेक करने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यू, व्यू के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पर भी आपको व्यू दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। अपने चेक के इमेज आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप यहाँ पर देख सकते हो अपने नाम आपको यहाँ पर प्रिंटेड होना बहुत जरूरी है, नहीं तो यहाँ पर क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर क्रॉस दिखाई दे रहा है, क्रॉस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ आना है, ये जो छोटा सा बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है गेट आधार ओटीपी, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अपने आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे आपके पास ओटीपी आएगा। यहाँ पर भी आपको मोबाइल नंबर के लास्ट के 4 डिजिट दिखाई देगा, इसी मोबाइल नंबर पे आपके पास ओटीपी आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर चुका हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है valid OTP and submit claim form, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है, हमारे यहाँ पर फ्रॉम 19 सबमिट हो चुका है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर टेन सी फिल करना है। टेन सी में कौन सा पैसे आता है, पेंशन का पैसे। आप पेंशन का पैसे विड्रॉल करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लेम फ्रॉम 31 19 10 C 10 D, तो इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अपने बैंक अकाउंट नंबर दोबारा यहाँ पर फिल कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर वेरीफाई दिखाई दे रहा है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये एस पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर ग्रीन टिक हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर अगर आप डिटेल्स चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। हमने यहाँ पर फ्रॉम 19 पहले फिल कर चुके हैं। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है online pension withdrawal from ten C, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने एड्रेस यहाँ पर फिल कर देना है, जैसे मैंने बोला था। अगर आप गांव में रहते हो अपने गांव के एड्रेस फिल कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप शहर में रहते हो अपने रूम नंबर हो गया, अपने बिल्डिंग नंबर हो गया, वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अपने स्टेट के नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सिलेक्ट स्टेट, इसके ऊपर क्लिक करना है। अपने स्टेट के नाम आपको यहाँ पर चूज करना है। उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर चूज करना है, जैसे मैंने चूज कर रहा हूँ आपको भी इसी तरीके से चूज कर लेना है। उसके बाद अपने सिटी के नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद अपने एरिया के पिन कोड यहाँ पर फिल करना है।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो चूज फाइल दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने पहले बोला था आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आप चेक पासबुक कुछ भी यहाँ पर सबमिट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो जेपीजी एंड जेपीईजी आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ध्यान रखना है सौ के बी से पाँच सौ के बी के अंदर यहाँ पर साइज होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर चूज फाइल दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। आपने चेक के इमेज आपको यहाँ पर ढूंढना है। उसके बाद क्या करना है, चेक के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ओपन दिखाई दे रहा है, ओपन में क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर चेक के इमेज सबमिट हो चुका है। अगर आपके चेक के इमेज 500 केबी से ऊपर होगा या 100 केबी से नीचे होगा, यहाँ पर सबमिट नहीं होगा, इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद क्या करना है, ये जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है गेट आधार ओटीपी, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे दोबारा ओटीपी आ चुका है, आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। मेरे पास भी ओटीपी आ चुका है, मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर देता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से आपके पास भी यहाँ पर ओटीपी आएगा जो कि सिक्स डिजिट का होगा। मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है valid OTP and submit claim form, तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर pension withdrawal claim submit successful, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद क्या करना है, अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लिक here, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हो अपने डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो अपने चेक के इमेज भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप पासबुक सबमिट करते हो यहाँ पर आपके पासबुक के इमेज यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद क्या करना है, अगर आप बाद में चेक करने चाहते हो तो कैसे चेक करना है, मैंने यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। कैसे चेक करना है वो भी मैंने आप लोगों को बता देता हूँ। इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑनलाइन सर्विसेज, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्रैक क्लेम स्टेटस, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आप बाद में चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो सेटल हो जाएगा तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है क्लेम सेटल, यहाँ पर क्लेम सेटल करके आ जाएगा।
जैसे यहाँ पर ये सारे काम खत्म कर ले तो यहाँ पर एक हफ्ता के अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ जाएगा। बहुत सारे ऐसे भी अकाउंट में होता है 15-20 दिन भी टाइम लग जाता है। नॉर्मली यहाँ पर एक हफ्ता के अंदर आ जाता है, यहाँ पर पहले भी आ जाता है, 3-4 दिन में भी यहाँ पर पैसे आ जाता है। दोस्तों ये था छोटा जानकारी। जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।